Hello guys, कैसे हैं आप लोग? आए हो बढ़िया होंगे। आज मैं आपसे Rajma की बहुत ही क्विक रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि आप Rajma भिगाए फटाफट बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले rajma gravy के इंग्रेडिएंट देख लेते हैं हम। सबसे पहले हमने Rajma लिया है। Rajma को 10 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगा के रख दिया था। वन प्याज को बारीक चॉप करके ले लिया है। वन टमाटो को भी चॉप करके ले लिया है और धनिया पत्ती को भी बारीक चॉप कर लिया है। और तड़के के लिए हाफ स्पून जीरा और दो तेज़पत्ता ले लिया है। और हमको सूखे मसाले में हाफ स्पून धनिया पाउडर, हाफ स्पून हल्दी पाउडर, हाफ स्पून लाल मिर्च पाउडर ले लेना है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मैंने आठ से नौ लहसुन की कलियाँ ले ली हैं। वन इंच अदरक को अच्छे से क्लीन करके चॉप करके ले लिया है और तीन हरी मिर्च को भी बारीक चॉप कर लिया। इन तीनों को एक साथ क्रश कर लेना है। और हाफ स्पून नमक ले लिया है। आप नमक स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने अदरक का जूलियन कट करके ले लिया है। तो चलिए सबसे पहले अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को हम कुटकुटा लेते हैं। यहाँ पे मैंने कुटनी ले ली है। सबसे पहले अदरक डाला है, लहसुन डाला है, हरी मिर्च डाल देंगे और इसको अच्छे से हम कुटकुटा लेंगे या क्रश कर लेंगे। आप इस प्रक्रिया को मिक्सी जार में या सिलबट्टे पे कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा इजी होगा जिसमें आप अदरक कुटकुटाते हो उसी में इसको भी कुटकुटा लीजिए। अदरक लहसुन का हमको पेस्ट नहीं चाहिए, हमको ये कुटकुटा या क्रश किया हुआ चाहिए। इससे Rajma में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। Rajma को हम कुकर में बनाएंगे। सबसे पहले मैंने कुकर चढ़ा दिया है और सबसे पहले इसमें हम तेल डालेंगे। यहाँ पे हम मस्टर्ड ऑयल का यूज कर रहे हैं, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। सबसे पहले हमने यहाँ पे तेज़पत्ता डाल दिया है और जीरा डाल दिया है। जब जीरा हमारा क्रैकल होने लगेगा इसके बाद हमको प्याज डालना है। अगर आपको Rajma की सब्जी खाने का मन कर रहा हो या आपके बच्चे या किसी फैमिली मेम्बर का Rajma खाने का मन हो या आपके घर में कोई मेहमान आया तो फटाफट आप Rajma बना सकते हैं। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि Rajma को हमको गर्म पानी में दस मिनट के लिए भिगा के रखना है। जब तक आप Rajma पानी में भिगा के रखेंगे तब तक आप तड़का और मसाले भी रेडी कर लेंगे और आपका Rajma फटाफट रेडी हो जाएगा। अब प्याज हमारा गोल्डन हो चुका है। प्याज को हमको इतना ही गोल्डन रखना है। और जो हमने अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को क्रश करके रखा था उसको डाल देंगे और उसको भी एक से दो मिनट तक भून लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे टमाटर डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक टमाटर को बारीक चॉप करके लिया है। टमाटर डालने के बाद तुरंत हम नमक डाल देंगे ताकि टमाटर हमारा जल्दी से गल जाए। यहाँ पे मैंने हाफ स्पून नमक डाला है, आप स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं। अगर आप Rajma को थोड़ा खट्टा बनाना चाहते हैं तो टमाटर आप बढ़ा के ले सकते हैं। एक टमाटर की जगह आप दो टमाटर का यूज कर सकते हैं। अब टमाटर हमारा गल गया है, इसमें हम मसाले डाल देते हैं और मसाले को भी हम अच्छे से भून लेंगे। अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो रेड चिली पाउडर की जगह कश्मीरी रेड चिली पाउडर का यूज कर सकते हैं। अब मसाला भी हमारा भुन चुका है, अब इसमें हम Rajma डाल देते हैं। आपको मैं फिर से बता दूं, Rajma को हमने बॉयल नहीं किया है, ना ही Rajma को हमने पानी में भिगा के रखा है। सिर्फ हमने Rajma को गर्म पानी में 10 मिनट तक भिगा के रखा था। अब मसाला और Rajma को हम अच्छे से मिक्स कर चुके हैं। अब इसमें हम पानी डालेंगे। यहाँ पे हमने दो कप Rajma में पानी डाला है।
Rajma को हमको ज़्यादा पतला नहीं करना है, Rajma हम थोड़ा थिक बना रहे हैं। अगर आपको Rajma में पतली ग्रेवी चाहिए तो पानी आप हाफ कप बढ़ा सकते हैं। अब Rajma और पानी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद कुकर का हम लिड लगाएंगे और लो फ्लेम में हमको चार से पाँच विसल आने तक Rajma को हमको पकाना है। आज मैं आपसे InstantRajma की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपको rajma masala की रेसिपी चाहिए तो मैं आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। Rajma में छः विसल आ गए हैं और चलिए अब Rajma को हम चेक करके देख लेते हैं। बहुत ही बढ़िया Rajma हमारा रेडी हुआ है। आपको ये ध्यान रखना है कि फ्लेम हमको लो ही रखना है। अगर आपने फ्लेम हाई किया तो Rajma का पानी सूख जाएगा और Rajma हमारा जल सकता है। देखिए यहाँ पे मैंने Rajma को चम्मच की सहायता से प्रेस कर रहे हैं, Rajma हमारा फूट जा रहा है। Rajma हमारा अच्छे से गल गया है और InstantRajma की सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। आप Rajma को चावल के साथ या रोटी के साथ या पराठे के साथ खा सकते हैं। और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइए आगे आपको कौन सी रेसिपी देखनी है। और प्लीज़ आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अब चलिए Rajma में धनिया पत्ता डाल देते हैं। अगर आपको धनिया पत्ता नहीं पसंद है या नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और इसके ऊपर से हम अब अदरक का जो जूलियन कट करके रखे थे उसको डाल देंगे। अदरक को सबसे पहले हमने क्लीन कर लिया है और उसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अगर आपको अदरक नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। Thank you for watching, bye.